Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the disease scurvy. Scurvy disease की जो स्पेशली होता है VITAMIN C की DEFICIENCY के कारण, तो ये डिसीज़ के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि किस तरह से हम उसकी TREATMENT कर सकते हैं, कौन से मेडिसिन्स वगैरह यूज़ होते हैं, as well as what are the sign and symptoms, scurvy disease के अंदर स्पेशली होता क्या है, उसके साइन एंड SYMPTOMS, और जो हमारी बॉडी के अंदर डैमेजेस होते हैं तो क्या डैमेजेस होते हैं ये डिसीज़ के कारण, तो ये सब जानते हैं ये वीडियो लेक्चर में कि सबसे पहले आपका क्वेश्चन ये होगा कि स्कर्वी रोग क्या है, व्हाट इज अ स्कर्वी, और ये रोग होता क्यों है, what are the main causes, what are the sign and symptoms, किस तरह से हम उसको प्रिवेंट कर सकते हैं, कैसे TREATMENT कर सकते हैं, वो सभी चीज़ों को हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे। So this expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Rawal, B Pharm M Pharm in pharmaceutics, PhD pursuing assistant professor and founder of PharmaRocks. तो thank you friends for be in a 1 lakh family of PharmaRocks. आप सभी के सपोर्ट के कारण PHARMAROCKS ने अपने 1 लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर कंप्लीट किए हैं। तो thank you friends for be in 1 lakh family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए bell icon and also use the app PharmaRocks कि जहाँ पे आपको test series, study material, video lecture, test series वगैरह एक्सेस करने को मिलेगी। तो अभी डाउनलोड करिए PharmaRocks Android app on Google Play, Apple iPhone app on App Store. तो फर्स्ट ऑफ ऑल जानते हैं स्कर्वी डिसीज के बारे में कि व्हाट इज स्कर्वी। तो scurvy is caused by not having a enough vitamin C in your diet for at least a 3 months. So ये सबसे पहले मेन रीज़न है कि VITAMIN C की DEFICIENCY, कि VITAMIN C की DEFICIENCY के कारण जो डिसीज़ आपको होती है वो कही जाती है स्कर्वी। के जब आपके डाइट के अंदर 3 महीने या उससे ज़्यादा के समय के लिए VITAMIN C आपके डाइट में नहीं है तो उसके कारण आपको स्कर्वी जो है वो हो सकता है। VITAMIN C की जो मेनली फाउंड होता है इन fruit and vegetables की नेचुरली जो फ्रूट्स होते हैं, vegetables होते हैं, उसमें VITAMIN C प्रेजेंट होता है। बट जब आपका डाइट ही ऐसा है कि काफ़ी अनहेल्दी खाना खाते हैं आप, तो उसके कारण आपको VITAMIN C के सप्लीमेंट नहीं मिलते और जिसके कारण क्या होता है आगे जाके आपको स्कर्वी डिसीज हो सकता है।
तो people who don't eat very healthy all time aren't usually consider at the risk of scurvy. तो आगे जानते हैं कि SCURVY DISEASE के बारे में कि scurvy is a disease cause by severe and chronic vitamin C की जिसको हम कहते हैं ascorbic acid कि उसकी DEFICIENCY के कारण आपको SCURVY हो सकता है। Most people think of scurvy as a disease of past, कि काफ़ी सारे लोग ऐसे समझते हैं कि जो SCURVY है वो पास्ट की डिसीज़ है, पर ऐसा नहीं है कि पहले ऐसे सोचते थे कि SCURVY तो सिर्फ पास्ट में ही होता था, अभी रिसेंट में ऐसे नहीं है कि जब, अ, सेलर्स वगैरह, अ, अ, जो समुद्र के अंदर जाते थे और उस वक्त उनको, अ, फ्रेश फ्रूट एंड vegetables नहीं मिलते थे, तो उसके कारण उनको कई बार SCURVY हो जाता था कि, अ, काफ़ी टाइम तक वो समुद्र के अंदर रहते थे कि जो जब वो ट्रैवलिंग करते थे एक जगह से दूसरी जगह पे व्यापार के लिए, तो ये जो सेलर्स थे had to spend the months at sea without access to fresh fruit and vegetables. तो इसके कारण काफ़ी लोग ऐसे सोचते हैं कि जो पास्ट में ही SCURVY होता था, बट ऐसा नहीं है, अभी भी SCURVY के जो केसेस है वो देखे जाते हैं। While scurvy may be uncommon in modern society, it does still exist. कि मॉडर्न सोसाइटी में हम ऐसा सोचते हैं कि SCURVY नहीं होगा, बट जब कोई काफ़ी अनहेल्दी डाइट्स लेते हैं कि आपके डाइट के अंदर VITAMIN C की जो हम ascorbic acid कहते हैं वो प्रॉपर आपके डाइट में है ही नहीं, तो आगे जाके आपको SCURVY का जो डिसीज़ है वो हो सकता है। तो कोजेस के अंदर तो मेन उसका एक ही कोज है कि severe and chronic, uh, vitamin C की जो ascorbic acid है उसकी DEFICIENCY के कारण। VITAMIN C की जिसको हम ascorbic acid या फिर ascorbate भी कहते हैं, it is found in various food and sold as a dietary supplement. उसके सप्लीमेंट्स भी होते हैं VITAMIN C के, and it is use to prevent and treat the disease scurvy. तो VITAMIN C की जो DEFICIENCY से मेन ये डिसीज होती है, तो उसके लिए जो कोज हम कहेंगे, रीज़न हम कहेंगे कि किसके कारण किसी को SCURVY होता है, तो वो है VITAMIN C की DEFICIENCY. अ, तो ये सब आपको अच्छे से याद रखने की जो VITAMIN C रिच जो फूड होते हैं, कि जो हम फ्रूट्स की बात करते हैं, vegetables की बात करते हैं कि जिसके अंदर VITAMIN C जो है वो काफ़ी भरपूर अमाउंट में होता है, तो ऐसे फूड एंड डाइट्स लेने चाहिए कि जिसके कारण आप ये जो डिसीज स्कर्वी है उससे बच सकते हैं। तो VITAMIN C की DEFICIENCY से होता है मेन ये SCURVY DISEASE. तो अब सीखते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट उसका कि ये डिसीज़ के अंदर होता क्या है, उसके SYMPTOMS क्या डेवलप होते हैं और उसके साइन। तो सबसे पहले आप समझिए कि लॉस ऑफ टीथ, फिर आपकी आईज सुंकैन हो जाती है, sunken eyes and pale skin, ये तीन SYMPTOMS जो है वो देखने मिल, को मिलते हैं स्कर्वी के अंदर। यहाँ पे समझिए swollen, spongy and purplish gums that are prone to bleeding, कि जो आपके गम्स होते हैं उसमें से ब्लड बाहर आता है। कि जैसे हमने, अ, प्रीवियसली कुछ डायग्राम्स के अंदर देखा कि स्कर्वी के जो पेशेंट्स होते हैं उनके जो टीथ है, टीथ में से जो है वो काफ़ी ब्लड आता है। इवन जो गम्स होते हैं वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं, स्पॉन्जी हो जाते हैं, स्वॉलन मतलब कि उनका इन्फ्लेमेशन होता है, and that are prone to bleeding. अब जो गम्स का जो मेन काम होता है हमारे टीथ को जो मजबूती देते हैं, जो, अ, एक पकड़ मजबूत बनाकर रखते हैं टीथ के आसपास, अगर समझो कि वो गम्स से सॉफ्ट हो जाएंगे, स्पॉन्जी हो जाएंगे, तो जो टीथ का जो सपोर्ट है वो काफ़ी कम हो जाएगा, जिसके कारण loss of teeth, loss of teeth. कि जब मैं एक आपको डायग्राम दिखाता हूँ उससे आपको काफ़ी इजीली समझ में आएगा। तो यहाँ पे समझिए ये डायग्राम के अंदर कि लॉस ऑफ टीथ ऐसा क्यों हम कहते हैं, या फिर you will use lose your teeth. तो ये देखिए ऊपर की ओर जो है ये टीथ के ये ऊपर वाले जो गम्स है ये सब these are the gums, और वो अभी तक कैसे है, नॉर्मल है, वहाँ उनको अभी तक इन्फेक्शन नहीं हुआ है। जबकि आप नीचे के जो गम्स देखेंगे ये वाले, तो यहाँ पे देखिए ये गम्स में से निकल रहा है ब्लड, ब्लीडिंग हो रही है वहाँ से, कि जो ब्लड है वो हो रहा है निकल रहा है वहाँ से, स्पॉन्जी हो जाते हैं ये आपके गम्स, स्वॉलन मतलब कि उनका आप ये देख सकते हो, ये वाले ऊपर के देखिए वो अभी तक नॉर्मल है और नीचे के ये जो गम्स देखिए आप, तो वहाँ पे आपको इन्फ्लेमेशन जो है वो देखने को मिलेगा। ये जो गम्स है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ये इन्फ्लेमेशन। तो इन्फ्लेमेशन होता है, ब्लड वहाँ से निकलता है, प्लस ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं, स्पॉन्जी हो जाते हैं, जिसके कारण अब उनके पास इतनी स्ट्रेंथ नहीं बची कि जो आपके टीथ को अच्छे से मजबूती दे, जिसके कारण जो टीथ को जो सपोर्ट मिलता है ये गम्स के कारण वो काफ़ी लूज़ हो जाता है और जिसके कारण you will lose your teeth और इसके कारण आपके दांत जो है वो काफ़ी धीरे धीरे कम होते जाते हैं, लॉस ऑफ टीथ होता है, इवन स्किन कलर भी चेंज होता है, बल्जिंग आइज, बल्जिंग होती है या फिर जो हमने बात की कि सुंकेन आइज, ये सिम्टम डेवलप होता है, pale skin and loss of teeth, ये तीन मेन उसके symptoms. बल्जिंग आइज के जिसको हम मेडिकल टर्म में प्रोप्टोसिस कहते हैं, bleeding into the skin, severe and easy bruising, bleeding into the skin, scaly dry and brownish skin की जो हम कहते हैं pale skin, very dry hair, आपके हेयर भी काफ़ी ड्राई हो जाते हैं, that curls curls and break off close to the skin, और धीरे धीरे आपका जो हेयर है वो काफ़ी वीक हो जाता जाता है बिकॉज ऑफ काफ़ी ड्राई हो जाते हैं, कर्ली हो जाते हैं एंड साथों साथ क्या होता है, हेयर लॉस। तो इसलिए देखिए कि जब आपके हेयर की भी प्रॉपर हेल्दीनेस के लिए ज़रूरी होते हैं VITAMIN C के सप्लीमेंट्स, तो VITAMIN C की जो इम्पोर्टेंस है उसका ये सभी चीज़ों के लिए अब समझो कि ये इसकी ही DEFICIENCY होती है जब आपके बॉडी के अंदर, तो उसके कारण जो कंडीशन डेवलप होती है वो SCURVY कहा जाता है। और ये जो SCURVY DISEASE के अंदर ये जो मेन उसके symptoms डेवलप होते हैं, तो ये जो स्लाइड है खास अच्छे से आपको याद रखना है कि SCURVY तो काफ़ी जल्दी से आपको याद रह जाएगा कि VITAMIN C की DEFICIENCY, बट यहाँ पे मेन होता क्या है, साइन एंड symptoms क्या है, ये डिसीज़ के अंदर मेनली होता क्या है, तो वो आपको पता चले कि एक तो आप टीथ तो लॉस करोगे ही, साथों साथ आपके हेयर लॉस भी होंगे कि जो यहाँ पे लिखा है कि हेयर आपके कर्ली हो जाते हैं and break off close to the skin, skin के नज़दीकी भाग से वो धीरे धीरे ब्रेक होते जाते हैं कि जिसके कारण आपका हेयर लॉस भी होगा।
डायग्नोसिस समझते हैं कि किस तरह से हम इसको डायग्नोस कर सकते हैं। तो जो आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स होते हैं will ask you the following question कि सबसे पहले तो आपको कुछ क्वेश्चनिंग करेंगे कि like health care providers will ask you about your dietary history, कि आपकी जो डाइट कैसी है, कि जो हम कह सकते हैं आपका कि आप डाइट कैसे लेते हैं, आप खाना किस तरह से खाते हैं, हेल्दी खाते हैं या अनहेल्दी, डाइट में आपके VITAMIN C supplements वाले फूड अवेलेबल है या नहीं, वो सबसे पहले चेक करते हैं अबाउट द क्वेश्चनरीज, कि जो आपको क्वेश्चनरीज होती है। उसके बाद साइन एंड symptoms, कि वो समझो कि आपके टीथ एग्जामाइंस करते हैं, हेयर आपके चेक करते हैं, स्किन चेक करते हैं, और जो हमने साइन एंड symptoms की बात की वो symptoms आपको देखने को मिलते हैं। तो आगे कंफर्मेशन के लिए blood test as well as medical history आपकी चेक की जाएगी कि आपको प्रीवियसली कहीं VITAMIN C के DEFICIENCY थे या नहीं, physical examination based on sign and symptoms, blood test और ज़रूर पड़े तो इमेजिंग टेस्ट भी करवा सकते हैं। The blood test will be use to check the level of vitamin C in your blood serum, कि ब्लड सीरम के अंदर VITAMIN C का कंटेंट कितना है वो जानने के लिए VITAMIN C का जो लेवल देखने के लिए ब्लड टेस्ट भी किया जा सकता है। डायग्नोसिस के बाद हम कहें करें प्रिवेंशन की, तो scurvy can be prevented by the diet that include the vitamin C rich foods. कि आप ऐसे फूड लीजिए कि जिसके अंदर VITAMIN C भरपूर अमाउंट में हो, कि जैसे कि आंवला है, बेल पेपर्स है कि जिसको स्वीट पेपर्स भी हम कहते हैं और कई बार उसको हम कैप्सिकम भी कहते हैं, black currants, broccoli, chilli peppers, guava, kiwi fruit and parsley. उसके अलावा हम देखें दूसरे फ्रूट्स के लाइक लाइमन से, लाइम्स है, ऑरेंजेस, पपाया एंड स्ट्रॉबेरीज के ऐसे फ्रूट और ऐसे vegetables कि जिसके अंदर VITAMIN C जो है वो काफ़ी अच्छे अमाउंट के अंदर प्रेजेंट होता है। तो ये आपके लिए मेन प्रिवेंशन रहेगा कि आप ऐसे पहले से ही आप ऐसे डाइट बनाते हो कि आपको VITAMIN C की कभी DEFICIENCY ही ना हो। तो जैसे हम कहते हैं कि prevention is better than cure, तो ये बात है यहाँ पे कि जितना प्रिवेंशन रखोगे तो आगे मेडिसिन्स या फिर TREATMENT की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तब बात करते हैं TREATMENT की। तो सबसे पहले तो VITAMIN C के जो सप्लीमेंट्स या फिर जो हम डाइट कहें, क्या फ्रेश फ्रूट और ऐसे vegetables लेंगे तो उससे इजीली हम ट्रीट कर सकते हैं डिसीज़ स्कर्वी। उसके अलावा डॉक्टर्स में also recommended to taking vitamin C supplements until you feel better. जब तक आपको अच्छे से फील ना करे, आप बेटर फील ना करें, तब तक VITAMIN C के जो हम सप्लीमेंट्स आपको कहते हैं कि लाइक यहाँ पे जो आप देख सकते हैं ascorbic acid की जो VITAMIN C हो गया, सोडियम ascorbate एंड जिंक के जो चीवेबल टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं कि बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट अवेलेबल है चीवेबल टैबलेट्स के कि जो यूजुअली माउथ डिजोल्विंग टैबलेट्स होती है। चीवेबल टैबलेट की जस्ट आपको वो उसका उसको स्वेलो नहीं करनी होती, आपको ओरल कैविटी में उसको सिर्फ चीव करना होता है, चबाना होता है अच्छे से, जिससे उसका जो ड्रग कंटेंट है वो आपकी ओरल कैविटी में ही डिजॉल्व होके एब्जॉर्ब होता है। They might arrange a blood test to confirm your confirm you have a scurvy if they are not sure. तो TREATMENT के अंदर VITAMIN C के supplement but regularly blood test भी करवाना ज़रूरी है, तो उससे पता चलता है कि आपकी deficiency कम हुई है या नहीं, because जब तक deficiency रहेगी तब तक आपको ये सप्लीमेंट्स लेने थे, और जब उसका नॉर्मल हो जाए, deficiency कंप्लीट ख़त्म हो जाए, उसके बाद आप मेडिकेशन स्टॉप करके आपकी डाइट ही ऐसी हेल्दी बना दे, न्यूट्रिशनल वाली, कि जिससे आपको कभी फ्यूचर में भी ये SCURVY DISEASE ना हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं VITAMIN C के जो चीवेबल टैबलेट्स कि जिसकी स्ट्रेंथ रहती है 500 mg, अलग अलग आप उसके ब्रांड्स यहाँ पे देख सकते हैं कि एबोट का जो लिमसी कि जिसके अंदर ऑरेंज फ्लेवर से VITAMIN C के चीवेबल टैबलेट से 500 mg strength, as well as यहाँ पे भी देख सकते हैं VITAMIN C चीविंग टैबलेट्स लिखा है, हेल्थ सप्लीमेंट्स ऑरेंज फ्लेवर, और यहाँ पे भी VITAMIN C के चीवेबल टैबलेट्स विथ जिंक। तो ये सभी जो सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं VITAMIN C की deficiency के अंदर और जिससे कारण जो होने वाले डिसीज स्कर्वी में। इवन VITAMIN C के सिरप भी अवेलेबल है टैबलेट के साथों साथ, कि अगर कोई चीवेबल टैबलेट से कंफर्टेबल नहीं है तो VITAMIN C विथ जिंक के सिरप्स भी अवेलेबल है कि जो पीडियाट्रिक पेशेंट के लिए भी बनाए जाते हैं, कि यहाँ पे लिखते हैं कि prevention and treatment of vitamin C deficiency, boost the immune system, antioxidant and common cold वगैरह के अंदर भी छोटे बच्चों को दिए जाते हैं। तो बहुत सारे ऐसे अलग-अलग ब्रांड्स है कि जो VITAMIN C के सिरप भी प्रोड्यूस करते हैं अलग-अलग फ्लेवर्स के अंदर। यूजुअली ऑरेंज फ्लेवर जो है उसके अंदर पॉपुलर है। तो ये हमारा EXPERT LECTURE था specially on the scurvy. So thank you friends for watching. अगर आपको लेक्चर्स अच्छे लगते हैं ज़रूर से लाइक करिए, वैल्यूएबल कमेंट्स करिए, वीडियो को शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको जब भी कोई नया ऐसा इंफॉर्मेटिव वीडियो ऐड हो, पर डे दो लेक्चर तो ऐड होते ही है, दो या तीन, बट उससे अलावा भी हम एक्सेसिव लेक्चर्स आपके लिए डालते रहे तो उसके भी नोटिफिकेशन आपको मिलना जरूरी है कि जिससे आप वो लेक्चर्स को अटेंड कर पाए। व्हाट्सएप ग्रुप्स भी अवेलेबल है कि जहाँ पे भी आपको इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है, वो भी ज्वाइन करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल। मोबाइल ऐप भी यूज़ करते कि जहाँ पे भी आप टेस्ट सीरीज है as well as study material, test series, video lecture वगैरह एक्सेस कर पाते हैं। तो get the link in a description box. Good luck and all the best.